अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a card reading. इस बारी की Pick a card reading का टॉपिक है Unki True Feelings, Thoughts, Intentions. तो कोई भी आपके लव्ड वन है जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं कि आखिर वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या फील करते हैं, क्या उनकी आपके लिए इंटेंशंस हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इसी चीज़ को जानने के लिए आपने इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं, one is intuitive method and the other one is birth month. तो सबसे पहले इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखेंगे। यहाँ पर Pile 1 में हमारे पास Sage है, Pile 2 में White Crystal है एंड Pile 3 में हमारे पास Beige & Brown कलर की कैंडल है। तो जिस भी अपने लव्ड वन के बारे में आप जानना चाहते हैं, आपने आंखें बंद कर कर उनको विजुअलाइज करना है और आंखें खोलेंगे तो जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है या फिर सबसे पहले दिखता है उसको आपने चूज़ कर लेना है। आपने शेप से, कलर से बायस नहीं होना है। और अगर एक से ज़्यादा इंसान हैं जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप अलग-अलग पाइल चूज़ करेंगे। और अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो आप बर्थ मंथ के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 1 है। अगर आपका बर्थ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी मंथ में होता है, आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपका मंथ मार्च, आपका बर्थ सॉरी मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर किसी भी मंथ में होता है तो आपके लिए Pile 3 है। I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. ये एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब भी, भी ये सवाल आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। आपने Pile 1 यानी कि Sage को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, आखिर उनके मन में आपके लिए क्या है, क्या वो आपके लिए फील करते हैं, क्या उनकी इमोशंस हैं, क्या उनकी इंटेंशंस हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइन ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि उनके मन में आपके लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत है, आप उनके लिए वो एक विश हैं, वो एक डिज़ायर हैं जिन जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि नाइन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं विश कम ट्रू की भी बात करता है।
एंड यहाँ पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं love, इमोशंस, feelings को और ज़्यादा कंफर्म करता है, यानी कि अगेन उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार मोहब्बत है। और यहाँ पे ऑब्सेस्ड का कार्ड भी फिर से मैं कहूँगी उसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है, वो आपको लेकर बहुत ऑब्सेसिव हैं। और जहाँ देखिए एक ऑब्सेसिव एनर्जीज आ जाती है ना, वहाँ पॉजेसिव एनर्जीज भी आ जाती हैं। तो बहुत सारे चांसेस हैं कि आपके लिए वो बहुत पॉजेसिव भी हैं। थोड़ा सा भी आप उनके अलावा किसी और को अटेंशन देते हैं या फिर आप किसी और से बात करते हैं, बहुत जल्दी जेलस फील करना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए कंट्रोलिंग का कार्ड कहता है कि काफ़ी कंट्रोलिंग भी वो रहते हुए दिख रहे हैं, अपने तरीके से चीज़ें चाहते हैं। इनफैक्ट देखिए ये सारे कार्ड्स को अगर मैं कंबाइन करूँ तो ये कार्ड्स कहते हैं कि आपको हर हाल में वो पाना चाहते हैं, हर सूरत में आपको हासिल करना चाहते हैं। कहीं ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। फोटोग्राफ का कार्ड कहता है कि जब भी, भी आप उनके पास नहीं होते हैं वो आपको बहुत मिस करते हैं। अगर आपकी पिक्चर्स उनके पास हैं तो आपकी पिक्चर्स को देखते रहते हैं या फिर सोशल मीडिया पे आपको स्टॉक करते हैं। द सोर्ड एंड रोज़ का कार्ड अगेन कहता है कि बहुत कंट्रोलिंग है, डोमिनेटिंग है, अपने तरीके से चीज़ों को पाना चाहते हैं और बहुत क्लियर हैं वो आपको लेकर, यानी कि पीछे हो सकता है अगर थोड़ा सा कंफ्यूज थे या फिर नहीं डिसीजन चॉइस ले पा रहे थे, अभी काफ़ी ज़्यादा अगेन एक क्लैरिटी उनके मन में आपको लेकर आती हुई दिख रही है। और फिर से ये कार्ड कहता है कि कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग वो हैं। और यहाँ पर देखिए गुड इंटेंशंस का भी कार्ड है, तो वो आपको हासिल करना चाहते हैं, जैसे कि अभी हमने कार्ड्स में देखा, आपको हर हाल में पाना चाहते हैं, कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग है। That doesn't mean कि वो बुरे इंसान हैं या फिर उनकी इंटेंशंस बुरी हैं। गुड इंटेंशंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली इस चीज़ को क्लियर करता है कि उनकी इंटेंशंस आपको लेकर बहुत अच्छी हैं, आपका भला चाहते हैं, आपका हरदम ही अच्छा वो मन ही मन सोचते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर not interested and stabbed in the back के कार्ड हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये दोनों कार्ड सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी सबकी सिचुएशन, सबके, सबके सर्कमस्टांसेस डिफरेंट होंगे, तो कुछ के लिए हो सकता है कि उनके मन में तो आपके लिए बहुत बहुत प्यार है, जैसे कि अभी हमने कार्ड्स में देखा, लेकिन आप शायद इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं या फिर आपके मन में उनके लिए वो एक रोमांटिक love नहीं है। अब यहाँ पे भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आप लोग सिंपली कुलीग्स हैं या फिर फ्रेंड्स हैं या you know एक दूसरे को जानते हैं। और फिर से कहूँगी उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है, आपको लेकर ऑब्सेसिव हैं, पॉजेसिव हैं, लेकिन आप उनके लिए उस तरीके से नहीं महसूस करते हैं आप, या फिर you know आप उनमें इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं जिस चीज़ का एहसास उनको है। और देखिए यहाँ पे द गोल्डन मिरर का कार्ड कहता है कि वन साइडेड love भी ये हो सकता है। फिर से कहूँगी उनके मन में प्यार है लेकिन आप शायद इंटरेस्टेड नहीं हैं और ये चीज़ कहीं उनको फेयर नहीं लगती है, उनको लगता है कि भाई ये फेयर नहीं है। और यहाँ पे स्टैब्ड इन द बैक का कार्ड किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक चीटिंग की भी बात करता है। अब देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना वन साइडेड love में कि सामने वाले के मन में अगर प्यार नहीं है तो जो इंसान बहुत प्यार करता है ना वो उनकी छोटी-छोटी बातों को एज्यूम करने लगता है कि भाई ये भी मुझे प्यार करते हैं, क्योंकि वो उसी नज़रिए से उसी चश्मे से सामने वाले को देख रहा होता है। फिर से क्लियर कर देती हूँ कि अगर you know मेरे मन में आपके लिए फॉर एग्जांपल बहुत प्यार है तो आप नॉर्मल भी मेरी केयर कर रहे हैं ना, तो मुझे ऐसे लगने लगता है कि भाई आप भी मुझसे उतना ही love करते हैं। और किसी भी वजह से अगर मुझे ये पता लगता है कि नहीं आपके मन में वो फीलिंग नहीं है, या आप ही मुझे सामने से आकर बोल देते हैं कि नहीं मेरे मन में तो वैसा वाला love नहीं है, रोमांटिक love नहीं है, तो मुझे लगने लगता है कि भाई ये तो चीटिंग हो गई मेरे साथ या ये तो अनफेयर हुआ। तो एक इस तरीके का भी सिनेरियो रह सकता है। और जो मेरे माइंड में आया मैंने आपको कहा किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से उनके मन में एक ये भी फीलिंग थॉट है कि भाई आपने उनके साथ फेयर नहीं किया, या फिर किसी भी तरीके से एक इनजस्टिस आपकी तरफ से रहा, या फिर एक चीटिंग वाली एनर्जीज आपकी तरफ से रही। अब यहाँ पे सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे और कुछ के लिए ये भी हो सकता है, और ये बहुत कम लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है कि पहले वो आप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे, यानी कि बहुत एक ऑब्सेसिव पॉजेसिव सी एनर्जीज थी, वो विश वो डिज़ायर आप उनके लिए थे जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते थे। अब कहीं हल्के हल्के उनका इंटरेस्ट आप में कम हो रहा है। ये बहुत कम लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है, मतलब एक ये भी सिनेरियो रह सकता है। और कहीं ये किसी लेवल पे एक चीटिंग वाली एनर्जीज रह रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि उनके मन में बहुत ज़बरदस्त आपके लिए प्यार है लेकिन वो आपको दिखाते नहीं हैं, वो ऐसे आपके सामने प्रोजेक्ट करते हैं कि भाई उनका तो कोई इंटरेस्ट नहीं है और वो अपने love को ज़ाहिर नहीं करते हैं। फिर से कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे। यहाँ पे मैंने तीन सिचुएशंस बताई। फर्स्ट सिचुएशन में पॉसिबिलिटी है कि आपके मन में उस तरीके का एक रोमांटिक love उनके लिए नहीं है और उनको इस चीज़ का एहसास है कि आप इंटरेस्टेड नहीं हैं, या फिर अभी-अभी उनको ये चीज़ का एहसास हुआ है और ये चीज़ उनको एक बहुत इनजस्टिस लग रहा है, अनफेयर लग रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ज़ाहिर नहीं करते हैं या फिर अभी उनका इंटरेस्ट थोड़ा सा कम हो रहा है। और यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है जो भी सिचुएशन हो वो आगे बढ़ना चाहते हैं, मूव ऑन करना चाहते हैं, इस relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। तो ये था Pile 1 आपकी रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है तो नीचे ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन पे बताएं।
और अगर आपने Pile 2 यानी कि White Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, आखिर उनके मन में आपके लिए क्या है, क्या वो फील करते हैं, क्या उनकी इमोशंस और इंटेंशंस हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सोलमेट्स, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है उनको ऐसा लगता है कि आप उनके soulmate हैं, कोई तो बहुत गहरा नाता आपका उनके साथ है या उनका आपके साथ है, कहीं you know past life connect या फिर से मैं कहूँगी एक डीप कनेक्ट वो आपके साथ महसूस करते हैं। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि उनके मन में एक रोमांटिक love है आपके लिए और वो आपसे शादी करना चाहते हैं या फिर वो लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं। बहुत बड़ा एक मिसकंसेप्शन लोगों के माइंड में है, soulmate is equal to romantic love, soulmate is equal to long term relationship. Soulmate वाली एनर्जीज हम किसी के साथ भी महसूस कर सकते हैं। आपकी मदर भी आपकी soulmate हो सकती हैं, आपका कोई बहुत अच्छा दोस्त भी आपका soulmate हो सकता है। इनफैक्ट जो इंसान आपको बहुत परेशान कर रहा है वो भी आपका soulmate हो सकता है, क्योंकि soulmate हमें लेसन्स लर्न कराने के लिए आते हैं। तो यहाँ पर देखिए फिर से मैं कहूँगी एक soulmate वाली एनर्जीज आपके लिए महसूस करते हैं। और यहाँ पर सिडक्शन का कार्ड कहता है कि बहुत एक फिजिकल अट्रैक्शन भी उनके मन में आपके लिए है, बहुत ज़्यादा एक you know physical intimacy वो आपके साथ चाहते हैं या फिर एक फिज़िकल प्रेजेंस आपकी उनको बहुत अच्छी लगती है। और फिर से कहूँगी एक फिज़िकल अट्रैक्शन आपके लिए बहुत ज़्यादा महसूस करते हैं। और यहाँ पे देखिए मिस्टेक का भी कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कुछ तो आप दोनों के बीच में इशू चल रहा है, कुछ तो आप दोनों के बीच में मसला चल रहा है, या तो आपकी तरफ से Pile 2 कोई गलती हुई या फिर उनकी तरफ से कोई गलती हुई। अगर उनकी तरफ से गलती हुई है तो भी और अगर आपकी तरफ से हुई है तो भी वो बहुत ज़्यादा उस पर फोकस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इस गलती के बारे में सोच रहे हैं। अगर उनसे हुई है तो वो रिग्रेट कर रहे हैं और अगर आपसे हुई है तो उनको अच्छा नहीं लग रहा है और वो बहुत बुरा फील कर रहे हैं। अब ये गलती सबके लिए डिफर करेगी। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो जो भी गलती आपसे हुई या उनसे हुई, फिर से कहूँगी वो सबके लिए डिफर करेगी। लेकिन यहाँ पे डेटिंग ऐप्स और एक्स के कार्ड्स कहते हैं, या तो आपने अपने एक्स से कनेक्ट किया या डेटिंग ऐप्स पे आप एक्टिव रहे, या फिर उन्होंने अपने एक्स से कनेक्ट किया, वो बहुत ज़्यादा डेटिंग ऐप्स पे एक्टिव थे और ये एक गलती you know आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। फिर से किसी की भी तरफ से हो सकती है, आपकी तरफ से भी या उनकी तरफ से भी।
और इसी रीज़न की वजह से अगर आप दोनों के बीच में बात नहीं हो रही है तो यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि वो आपके साथ एक then लेन, गिव एंड टेक रखना चाहते हैं, या फिर मैं कहूँगी कि वो आपके साथ कनेक्टेड रहना चाहते हैं। और यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपको मैसेज करना चाहते हैं, आपको कॉल करना चाहते हैं, लेकिन कहीं उनको वो एक कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। अब देखिए, अगर उनसे गलती हुई है तो उनको ये कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि भाई आप उनको माफ़ कर देंगे या फिर आपकी तरफ से क्या रिस्पॉन्स रहेगा। और अगर आपकी तरफ से गलती हुई है तो you know वो श्योर नहीं हो रहे हैं कि भाई उनको आगे बढ़ना चाहिए इस relationship में, नहीं बढ़ना चाहिए। सन रिवर्स का कार्ड भी कहता है कि जब भी, भी वो आपके साथ होते हैं बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट महसूस करते हैं, बहुत you know एक चीयरफुल वाली एनर्जीज रहती हैं आप दोनों के बीच में, और ये चीज़ उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, इस चीज़ को वो बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं। और फिर से कहूँगी, सन रिवर्स का कार्ड भी कहता है कि आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, लेकिन वो कॉन्फिडेंस उनको नहीं आ रहा है, या तो relationship पे नहीं आ रहा है, आप पे नहीं आ रहा है कि भाई आपको ट्रस्ट करें ना करें। अगर आपकी तरफ से गलती हुई है और अगर उनकी तरफ से गलती हुई है तो भी उनको ये ट्रस्ट नहीं आ रहा कि भाई आप उनको माफ़ कर देंगे या फिर आपकी तरफ से क्या रिस्पॉन्स होगा, कहीं एकदम से आप उनको रिजेक्ट तो नहीं कर देंगे। ये जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। इसी के अराउंड एक उनकी एनर्जीज, एक उनकी फीलिंग, इमोशन आपके लिए रहती हुई दिख रही है। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी कहीं एक you know delay message का बात करता है, यानी कि वो मैसेज करना चाहते हैं लेकिन उसको पोस्टपोन करते जा रहे हैं, कहीं एक्शन नहीं ले रहे हैं। या फिर देखिए ये कार्ड ये भी कहता है कि बहुत लॉजिकली वो सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा माइंड से वो सोच रहे हैं। और यहाँ पर देखिए ये कार्ड एक और चीज़ कहता है कि एक इमेच्योर एनर्जीज या तो उनकी हैं या फिर उनको लगता है कि आप इमेच्योर हैं, आप मैच्योरिटी से चीज़ों को नहीं हैंडल कर रहे हैं। एंड इसीलिए देखिए एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में तो वो हैं ही हैं। सेल्फ इंटेलिजेंस का कार्ड कहता है कि अपने ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और यहाँ पे सेल्फ इंटेलिजेंस का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि हो सकता है कि वो हर सिचुएशन में हर जगह पे खुद को प्रायोरिटाइज करते हैं, यानी कि उनके लिए उनका सेल्फ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं सम अप करूं तो येस, उनके मन में फीलिंग है, उनके मन में इमोशन है, but I don't think so कि रोमांटिक एक फीलिंग उनके मन में है या बहुत ज़्यादा इमोशनली वो आपके लिए फील करते हैं, या फिर मैं कहूँगी आपको लेकर बहुत इमोशनल हैं, सेंटिमेंटल हैं, ऐसा मुझे नहीं रहता हुआ दिख रहा। या फिर you know एक इमोशनल लेवल पे उनकी तरफ से कनेक्शन नहीं रहता हुआ दिख रहा है, एक फिजिकल अट्रैक्शन ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और हो सकता है कि या तो उनकी बहुत एक ऑपोजिट सेक्स से फ्लर्ट करने की आदत है, या फिर अगर ऐसा आपके तरफ से है तो ये चीज़ उनको बॉदर करती है। अगर आपकी तरफ से और ख़ुद की तरफ से है तो फिर तो देखिए एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन ज़रूर आपके लिए उनके मन में है और कहीं फ़िज़िकल अट्रैक्शन से ज़्यादा उनके मन में आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे soulmate का भी कार्ड है, तो एक soulmate वाली भी फीलिंग वो आपके लिए फील करते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के बारे में नहीं सोच रहे हैं, मैरिज या फिर इस तरीके की चीज़ें आपके साथ वो नहीं सोच रहे हैं, रोमांटिक love फिर से मैं कहूँगी उस तरीके से नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। पिक्की का कार्ड कहता है कि बहुत सिलेक्टिव हैं, बहुत चूजी हैं, हो सकता है डिसीजन चॉइस लेने में भी उनको बहुत टाइम लगता है, जल्दी जल्दी डिसीजन नहीं ले पाते हैं और शायद इसीलिए फिर से मैं कहूँगी अगर आप दोनों के बीच में बात नहीं हो रही है तो आपसे कनेक्ट तो करना चाहते हैं, लेकिन वो कॉन्फिडेंस नहीं है उनको आ पा रहा है। और हो सकता है कि या तो उनका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, या फिर आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है और इसीलिए कहीं उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स वो नहीं ले पा रहे हैं। एंड यस, ये उनकी एनर्जीज़ हैं आपके लिए और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी, आप कनेक्ट कर पाए तो ज़रूर नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे बताएं। अगर आपने Pile 3 यानी कि Beige & Brown Candle को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, एक्चुअली उनके मन में क्या है, क्या उनकी feelings हैं, इमोशंस हैं आपके लिए, क्या उनके intentions हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ कप्स और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार मोहब्बत है। इनफैक्ट देखिए यहाँ पर दो एसेस के कार्ड्स हैं। एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं, तो नए सिरे से आपके साथ अपनी लाइफ की बिगनिंग, अपनी लाइफ की शुरुआत वो करना चाह रहे हैं। कप्स का कार्ड कहीं इमोशंस, feelings की बात करता है और पेंटिकल्स का कार्ड बहुत ही कॉन्क्रीट लेवल पे यानी कि प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक बिगनिंग करने की बात करता है। इस कार्ड का मतलब ये है कि सिर्फ बातों में, ख्यालों में ही नहीं वो आपके साथ relationship चाह रहे हैं, कहीं वो मैरिज, लिव इन या फिर एक लॉन्ग टर्म relationship आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। एक कमिटमेंट या तो आपसे चाह रहे हैं या फिर आपको कमिटमेंट देना चाह रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ देखिए यहाँ पर रिकंसिलिएशन का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि पीछे या फिर अभी अगर आप लोगों की बात नहीं हो रही है तो वो चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। और यहाँ पर हमने एसेस में देखा कि एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। इस सिनेरियो में जो भी इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं उनको एंड करके एक फ्रेश बिगनिंग आपके साथ करना चाह रहे हैं। और अगर कोई भी आप लोगों के बीच में इश्यूज, मसला नहीं है तो कहीं जो भी फेज़ आपके relationship में है उस relationship को एंड करके एक नई बिगनिंग आपके साथ करना चाह रहे हैं। तो फिर से एक चीज़ क्लियर कर दूं, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एंडिंग बिगनिंग चाह रहे हैं, अगर मसला आप दोनों के बीच में रह रहा है, प्रॉब्लम है, आप लोगों की बात नहीं हो रही है, या फिर इश्यूज आप दोनों के बीच में रह रहे हैं, उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो जिस भी फेज़ में आपका relationship है उसको एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए सन ग्लासेस का कार्ड भी कहता है अगर आप दोनों के बीच में इश्यूज, मसले रह रहे हैं, आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है, तो आपको बहुत ज़्यादा वो स्टॉक कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे आपकी हर एक्टिविटी को वो ऑब्जर्व कर रहे हैं, यानी कि आपके बारे में हर चीज़ उनको पता है। एंड यहाँ पर the star का कार्ड है, ये कार्ड कहता है पीछे अगर वो आपको लेकर क्लियर नहीं थे या फिर डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, अभी फ़िलहाल आपको लेकर उनके मन में बहुत क्लैरिटी है, बहुत you know sure हैं कि वो इस relationship में क्या चाहते हैं। और अभी मैंने आपको बताया कहीं वो कमिटमेंट चाहते हैं, कमिटेड relationship आपके साथ चाहते हैं, मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन या फिर लॉन्ग टर्म relationship वो आपके साथ बहुत डेफिनेट तरीके से चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर मैनिपुलेशन, बैड intentions, शेडी के भी कार्ड्स हैं और ये कार्ड कहते हैं कि प्यार मोहब्बत उनके मन में है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो ठीक नहीं है इस relationship में और उनकी तरफ से ये रहता हुआ दिख रहा है। अब मैनिपुलेशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि काफ़ी मैनिपुलेटिव हैं, बहुत डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करते हैं। और बैड intentions का भी कार्ड कहता है कि उनके intentions, मोटिव्स आपको लेकर ठीक नहीं हैं। अब ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन यहाँ पर अबंडेंस का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि आपसे शादी कर कर या फिर आपके साथ लॉन्ग टर्म relationship में रहकर उनकी लाइफ में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का फ़ायदा हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, प्रॉपर्टी या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से आपसे वो कनेक्ट करते हैं तो उनको फ़ायदा होगा। कुछ के लिए किसी और लेवल पे किसी और तरीके से एक फ़ायदा हो सकता है। बट डेफिनेटली यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि उनके intentions, मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं हैं और आपके साथ अगर वो मैरिज करते हैं या कोई किसी भी तरीके से कनेक्ट करते हैं तो उनका काफ़ी फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है, वो काफ़ी बेनिफिट करते हुए दिख रहे हैं। और शेडी का कार्ड कहता है कि उन्होंने अपने बारे में आपको क्लियरली चीज़ें नहीं बताई हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं उनकी लाइफ में जो उन्होंने आपसे छुपाई हैं और कहीं एक शेडी सा उनकी लाइफ के किसी एरिया में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि ठीक नहीं है, जो उनके लिए आपको बताना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो आपको नहीं बता रहे हैं और बहुत ही क्लियर है कि वो आपको नहीं खोना चाह रहे हैं। और यहाँ पर देखिए इसको नहीं बताने के पीछे भी उनकी intentions अगेन ठीक नहीं रहती हुई दिख रही हैं। सिर्फ और सिर्फ वो आपको खो देंगे ये एक इंटेंशन नहीं है, कहीं you know उनका नुकसान ना हो जाए, क्योंकि हमने बहुत क्लियरली देखा कि किसी लेवल पे उनका फ़ायदा हो रहा है आपसे कनेक्ट करने के लिए। और यस, यहाँ पे मैं क्यूपिड्स आई का कार्ड रीड करना भूल गई। ये कार्ड भी कहता है कि उनके मन में फीलिंग है, प्यार है। तो देखिए, इस चीज़ को मैं नहीं डिनाई करूँगी कि उनके मन में आपके लिए फीलिंग नहीं है, लेकिन साथ ही साथ you know वो अपना फ़ायदा भी देख रहे हैं, अपना एक बेनिफिट भी देख रहे हैं, और कुछ लाइफ का एरिया है जिसमें चीज़ें थोड़ी गोलमोल हैं, थोड़ी सी ठीक नहीं है, और जो कि उन्हें आपको बतानी चाहिए। शेडी एक पार्ट है उनकी लाइफ का जो कि वो आपको नहीं बता रहे हैं। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग और उनकी intentions, थॉट्स, feelings, मोटिव्स। तो यहाँ पर आपके लिए यही एक गाइडेंस रहेगी अगर आप इनके साथ आगे लाइफ में बढ़ना चाह रहे हैं या फिर आप भी लॉन्ग टर्म सोच रहे हैं, तो ज़रूर चीज़ों को क्लियर कर लें, एक ट्रांसपेरेंसी उनकी तरफ से ज़रूर आप डिमांड करें। आप ज़रूर किसी न किसी तरीके से, डायरेक्टली तो नहीं आप बोल सकते हैं, बट किसी न किसी तरीके से उनकी लाइफ का पूरा एक सच जानने की कोशिश करें आगे बढ़ने से पहले। कहीं बहुत एक क्लैरिटी you know रखें उनके साथ relationship को आगे बढ़ाने से पहले। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं।